जय माता दी। मैं Acharya Ashish Semwal आपका स्वागत करता हूं astro Kalganana में। 2024 में वृषभ राशि वालों के जीवन में कौन-कौन से सपने पूरे होने जा रहे हैं। makarsankranti से आपकी राशि वृषभ राशि से सूर्य ग्रह का बड़ा परिवर्तन हो गया है, क्योंकि अभी तक सूर्य अष्टम के थे तो 2024 में शुभ संकेत आपको नहीं मिल पा रहे थे। अब आपके शुभ संकेत आपको मिलने लग जाएंगे, क्योंकि सूर्य का बड़ा परिवर्तन हुआ है। अब सूर्य आपकी राशि से भाग्य में विराजमान हुए हैं और देवगुरु बृहस्पति आपकी राशि से व्यय में विराजमान हैं वृषभ राशि से, और शनि ग्रह आपके दशम भाव में है और राहु ग्रह एकादश भाव में विराजमान है और केतु ग्रह आपके पंचम में विराजमान है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। तो सूर्य के भाग्य में के भवन में आ जाने से जो रुके हुए काम हैं, आपके जो भी मुसीबतें आ रही थी जीवन में, क्योंकि सूर्य जो है पिता कारक भी हैं, आत्मा कारक भी हैं, तो जो भी आपके सरकार से जुड़े हुए जो काम हैं, सरकार से जुड़े हुए रोजगार हैं, या आप सरकारी क्षेत्र में नौकरियां करते हैं या सरकार क्षेत्रों में आप नौकरी करना चाहते हैं, तो आपके लिए सफलता के दरवाजे खुल रहे हैं। सूर्य के भाग्य में आ जाने से यहाँ से सूर्य जो है अच्छा फल देना प्रारंभ कर देते हैं। सूर्य यहाँ पर बैठ कर के आपके भाग्य का साथ आपको मिलेगा और आपके करियर में एक बड़ा परिवर्तन होने जा रहा है, क्योंकि शनि ग्रह भी आपके दशम भाव में बैठे हुए हैं, करियर के भवन में बैठे हुए हैं। अगर करियर संबंध में वृषभ राशि वालों के जीवन में तनाव है, परेशानियां हैं, तो कहीं ना कहीं आपको इस तनाव को मिटाने के लिए आपको मेहनत अधिक करनी पड़ेगी। अब आपका आत्मा के कारक will power के जो ग्रह हैं, जो आपके को आत्मविश्वास प्रदान करेंगे, वो आपको बताना चाहते हैं कि अब मैं आपका साथ देने वाला हूं, आप मेहनत अधिक करिए। और शनि ग्रह जिस भाव में बैठते हैं वहां पर थोड़ा गति को मंद कर देते हैं, क्योंकि शनि ग्रह आपको आपकी मेहनत का फल ज़्यादा देंगे। जितना मेहनत करोगे, वैसे भी शनि ग्रह यहाँ पर के इस भवन के जो है काल पुरुष कुंडली में दशम भाव के कारक ग्रह माने जाते हैं। इसी भवन का वो फल देते हैं, क्योंकि कर्म का फल जो देने वाले ग्रह हैं वो शनि ग्रह हैं। इसलिए आप कर्म करते जाइए वृषभ राशि वाले, कैरियर में बड़ा परिवर्तन 2024 में आपको देखने को ही मिलेगा, क्योंकि बड़े-बड़े ग्रह 2024 में परिवर्तन हो रहे हैं, जिस कारण से आपके जीवन में सपने होंगे जो बहुत समय से आप सोच रहे थे कि मेरे सपने पूरे नहीं हो रहे हैं और मैं ये चाहता हूँ, मेरे को ये मिलना चाहिए, वो सब आपको 2024 में मिलेगा। और राहु ग्रह के एकादश भाव में होने से आपको लाभ के अवसर मिलेंगे, क्योंकि यहाँ पर राहु बहुत श्रेष्ठ फल देते हैं। राहु के एकादश में होने से आप अपने व्यापार रोजगार के साथ साथ नौकरी के साथ साथ छोटे मोटे अलग से काम कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि आप खाली एक ही काम पर अटके रहो। राहु ग्रह बता रहे हैं कि आपके पास धन संपदा अचानक आएगी और आप मेहनत करते जाइए और एक दिन मैं आपको माला माल बनाऊंगा, क्योंकि राहु ग्रह की जो दृष्टियां हैं वो पराक्रम भवन पर पड़ती है और पराक्रम भवन पर राहु जब यहाँ से देखेंगे तो आपके पराक्रम को बढ़ाएंगे और आपके माइंड में सोचने समझने की शक्ति बढ़ेगी कि आपको क्या करना चाहिए, किस क्षेत्र में धन संपदा लगानी चाहिए, किस क्षेत्र से आपको आर्थिक लाभ होगा, ये सब राहु ग्रह आपको बताएंगे। और राहु ग्रह की दृष्टियां जो हैं वो आपके पंचम भवन पर भी पड़ती है, ज्ञान भवन पर भी पड़ती है, साथ में आपके दाम्पत्य भवन पर भी पड़ती है। तो हल्का फुल्का दाम्पत्य जीवन में 1 मई 2024 से पहले थोड़ा मतभेद की स्थितियां रहेंगी और पार्टनरशिप के काम में भी थोड़ा बहुत मतभेद की स्थितियां रह सकती हैं, लेकिन आप घबराएं नहीं। संतान संबंधी भी थोड़ा सी आपको परेशानियां रह सकती हैं 1 मई 2024 से पहले, और आपका मन जो है थोड़ा तनाव में रह सकता है, यानी सोचने समझने की शक्ति आप जो है कभी कभी किसी के बहकावे में आ जाने से, किसी के कुछ कह देने से आप अपने कार्य से भटक जाएंगे। राहु ग्रह भटकाव पैदा करते हैं। जब पंचम भाव पर दृष्टि भी राहु की पड़ती है, क्योंकि ये भावनाओं का घर है, ज्ञान का भवन है, और यहाँ पर दृष्टि राहु की पड़ने से थोड़ा भटकाव तो आता ही आता है, लेकिन आपने कतई भी परेशान नहीं होना है। आपके लिए जो सबसे बड़ी बात है, एक तो सूर्य आपके भाग्य में है, दूसरे देवगुरु बृहस्पति 1 मई 2024 से पहले आपके व्यय भवन में है, तो ये आपके बड़ी से बड़ी मुसीबत से आपको बचाएंगे। आप किसी भी झंझट में फंसे हुए हैं, वृषभ राशि वालों के लिए शनि ग्रह कोर्ट कचहरी के मामले भी बढ़ा सकते हैं। आपने वाद विवाद में नहीं फंसना है, इसलिए जो भी कोर्ट कचहरी के मामले होंगे, जहां भी आप फंसे पड़े हुए हैं या आपके काम फंसे पड़े हैं, तो देवगुरु बृहस्पति अकेले ग्रह ऐसे हैं नौ ग्रहों में जो व्यक्ति को कहीं से भी बड़ी से बड़ी मुसीबत से निकाल करके लाते हैं, क्योंकि बारहवें भवन जो है ये मोक्ष का भवन है और मोक्ष के भवन में देवगुरु बैठ करके बता रहे हैं आपको कि आपने धर्म के काम करने हैं, यानी अपना पैसा जो है, जो अधिक खर्चा हो रहा है, अनावश्यक खर्चा हो रहा है आपका, कोर्ट कचहरी में खर्चा हो रहा है या आपके दवाइयों पर पैसा खर्च हो रहा है, तो वो पैसा देवगुरु बृहस्पति इन कामों से हटा करके आपके धर्म के काम में अगर आप थोड़ा भी पैसा लगाएंगे, अपने पैसों में से कुछ अंश आप दान पुण्य करेंगे, मंदिरों में जाके दान पेटियों में पैसा डालेंगे या दीनहीनों की मदद करेंगे, अच्छे काम करेंगे, आप अपने घर में पाठ पूजा करवाएंगे, तो कहीं ना कहीं धर्म में लगा हुआ पैसा देवगुरु बृहस्पति आपके रुके हुए जो भी मुसीबतें हैं वो मुसीबतें दूर करेंगे। इसीलिए देवगुरु बृहस्पति व्यय के भवन में बैठे हुए हैं, जो जाने वाला चीज है उसको रोक सकते हैं।
ऐसा नहीं कि व्यक्ति का हमेशा एक जैसा समय रहता है, तो कभी अप डाउन जीवन में रहता ही रहता है। बारह राशियों में ऐसा होता ही है। किसी के लिए बहुत अच्छा योग बनता है, किसी के लिए किसी ग्रह से मुसीबतें पैदा होती हैं। तो ये हमारे सब कर्म के अनुसार हमें फल मिलता है और ग्रह इसमें हमें कर्मों के साथ साथ हमें फल भी देना प्रारंभ करते हैं। अगर हम अच्छे कर्म करेंगे तो ग्रह थोड़ा परिवर्तन कर देते हैं। इसलिए देवगुरु बृहस्पति बारहवें भवन में बैठे हुए हैं तो आपके लिए अच्छा परिणाम देंगे। यहाँ पर विदेश जाने का मौका मिलेगा, उच्च शिक्षा के लिए विद्यार्थी बाहर जा सकते हैं। और साथ में देवगुरु बृहस्पति जो दृष्टियां हैं वो सुख भवन पर पड़ती है, तो सुखों की वृद्धि करेंगे। यानी कि आप अपने पैसा से जो है अनावश्यक पैसा है, अगर उस पैसे को आप अपने अच्छे कामों पे लगाएंगे, धर्म के कामों के साथ साथ अपने घर के कामों पे भी लगाएंगे जो आपके काम रुके पड़े हुए हैं। जैसे आपने प्रॉपर्टी नहीं ली है, आप प्रॉपर्टी लीजिए वृषभ राशि वालों, मकान लीजिए, वाहन खरीदिए और घर में जो सुख संपदा है उसको बढ़ाइए। अनावश्यक पैसे को रोकने के लिए आप अपने घर की अन्य कार्यों में, सुख संपत्तियों सुख के कार्यों में पैसा लगाइए, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि जो है पंचम सुख के भवन में, और सुख की वृद्धि तो होगी। आप व्यक्ति यही चाहता है घर में कला कलेश न हो, शांति प्रदान, जब मैं घर में जाऊं तो शांति मिले, मुझे ऐसा न मिले कि कलेशबाजी हो, तनाव पैदा हो घर में। इसलिए देवगुरु बृहस्पति कहीं ना कहीं आपका तनाव समाप्त करने वाले हैं दो हज़ार चौबीस में, और ज्ञान की वृद्धि होगी, आपने सोचने समझने की शक्ति तो 2024 में वृषभ राशि वालों की बढ़ने वाली है। और देवगुरु बृहस्पति की जो दृष्टि है वो छठे भाव पर भी है, रोग भवन पर भी है, शत्रुओं के भवन पर भी है और साथ में ऋण के भवन पर भी है। तो देवगुरु बृहस्पति बताना चाहते हैं कि मैं ऋण आपके ऊपर तो करूंगा ही अभी अभी, क्योंकि आप जो है अनावश्यक जो पैसा बनाएंगे, खर्च करेंगे इधर उधर, वो अगर आप अच्छे कामों पर लगाएंगे तो ऋण थोड़ा होगा आपके ऊपर, लेकिन मैं ऋण को उतार भी दूंगा आपको धन संपदा दे करके, तो हल्का फुल्का ऋण तो चढ़ेगा आपके ऊपर। अगर आप ऋण उतारना चाहते हैं दान पुण्य तो करने पड़ेंगे आपको। और शत्रु शत्रुओं से भी बचाएंगे, यानी कि आपके जो शत्रु होंगे जो आपके प्रति षड्यंत्र कर रहे हैं, षड्यंत्र तो होंगे आपके प्रति, क्योंकि आप उन्नति कर, करने वाले हैं 2024 में। वृषभ राशि वालों की उन्नति तो लिखी है 2024 में, तो आपके प्रति षड्यंत्र भी होंगे, तो षड्यंत्रों से बचाने का काम देवगुरु बृहस्पति करेंगे। और स्वास्थ्य में भी सुधार देवगुरु बृहस्पति करेंगे। आपको लगेगा बहुत ज़्यादा तबीयत खराब है, बहुत ज़्यादा मुसीबत आ रही है मुझे, तो वहाँ अंत समय में आपके ऊपर दवाइयाँ लगना प्रारंभ कर जाएंगी। वृषभ राशि में स्वास्थ्य को लेकर भी हल्की फुल्की चिंताएं तो रहेंगी 2024 में, लेकिन आपको ये मान के चलिए स्वास्थ्य में भी सुधार देवगुरु बृहस्पति करेंगे। और देवगुरु बृहस्पति जो नवम दृष्टि है वो ऐसे भवन पर है, आयु के भवन पर है, साधनाओं के भवन पर है, परमानेंट विदेश के भवन पर है। विदेश वृषभ राशि वाला विदेश से आर्थिक लाभ ले, लेने का प्रबल योग बना हुआ है।
आप काम के साथ साथ ऐसा काम खोलें 2024 में जो बाहर से भी आपको रुपया पैसा दे। और साथ में यहाँ परमानेंट विदेश जाने वालों के लिए, परमानेंट अगर आप विदेश में रहना चाहते हैं तो वहाँ का योग भी आपका एक्टिव हो रखा है। और रिसर्च करताओं के लिए, शोधकर्ताओं जो कई लोग लगे रहते हैं, खोजबीन में लगे रहते हैं, कुछ नया करने में लगे रहते हैं, उनके लिए बहुत अच्छा है। और जो साधना में लगे रहते हैं, जिनको चाहिए कि प्रभु का आशीर्वाद मेरे ऊपर सदा रहे, मुझे कुछ सिद्धियां प्राप्त हो, तो सिद्धि प्राप्त करने का भी समय है 2024 में वृषभ राशि वालों, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति की नवम दृष्टि ऐसे भाव पर, गुप्त भाव पर पड़ी है, जहां पर दृष्टि पड़ने से गुप्त साधना जितना ज़्यादा करेंगे, जितने आप गुप्त रहेंगे, अपनी साधनाओं को किसी को बताना नहीं है मैं करता क्या हूँ। अगर आप गुप्त रहेंगे तो आपके लिए बहुत अच्छा 2024 रहने वाला। फिर बड़ा परिवर्तन जो होगा आपके लिए 1 मई 2024 के बाद होगा, जो 12 सालों में ऐसा परिवर्तन होता है। 1 मई 2024 के बाद वृषभ राशि वालों की हर मनोकामना को पूर्ण करने के लिए आपकी ही राशि में देवगुरु बृहस्पति आ रहे हैं। और देवगुरु बृहस्पति आपकी राशि में जब आ जाएंगे तो आपके जो सपने हैं, जो मैंने लिखा है, आपके सपने पूरे होंगे। कब और कैसे, इसीलिए लिखा है कि 2024 में सपने तो पूरे होंगे ही वृषभ राशि वालों के। किसी के सपने थोड़ा रह जाएंगे, किसी के पूरे हो जाएंगे, किसी के कम होंगे, पर होंगे अवश्य। देवगुरु बृहस्पति राशि में होने से आपके ज्ञान की चक्षु खुलेंगे, आपको ज्ञान के बदौलत ज्ञान की क्षमता बढ़ेगी, सोचने विचारने की बहुत क्षमता बढ़ेगी, आपके अंदर बोलने की शक्ति प्रदान हो जाएगी, कार्य करने की शक्ति प्रदान देवगुरु बृहस्पति करेंगे कि कैसे आपने अपने काम करने चाहिए, कैसे वाद विवाद से बचना है आपको। और साथ में देवगुरु बृहस्पति की जो पंचम दृष्टि है वो ऐसे भवन पर पड़ेगी, ज्ञान भवन पर पड़ेगी, ज्ञान उजागर होगा, ज्ञान की ज्योति जलेगी और आपकी ज्ञान की ज्योति जब जलेगी तो आपके लिए सारे विघ्न बाधा जीवन के हट जाएंगे। आप आप उन्नति करना प्रारंभ कर देंगे, आपको रास्ते दिखने लग जाएंगे, मुझे कौन सा रास्ते में जाना चाहिए, किस फील्ड में मुझे जाना चाहिए, ये सब दिखने लग जाएगा। और विद्यार्थियों के लिए पठन पाठन के लिए बहुत अच्छा वर्ष है 2024 वृषभ राशि वालों के लिए। और यहाँ पर संतान, जिनकी संतान की कामना है वृषभ राशि वालों के, चाह रहे हैं कि संतान हो जाए हमारी, तो देवगुरु बृहस्पति बहुत समय के बाद आपकी राशि में 12 वर्षों के बाद आए हैं, तो संतान का योग भी प्रबल बन रहा है। पंचम दृष्टि संतान भवन पर पड़ेगी, पुत्र संतान की प्राप्ति होगी। और प्रेम, अफेयर, लव लाइफ के लिए भी बहुत बढ़िया है। जो दाम्पत्य जीवन में मधुरता, प्रेम जो खो गया था, आप बहुत समय से चाह रहे थे कि परिवार के अंदर दाम्पत्य जीवन में मधुरता हो, वो मधुरता आपकी लौट के आएगी। अगर आपके दाम्पत्य जीवन में डिवोर्स हो, होने के चांस बने हुए हैं या कुछ विघ्न बाधा है, आप चाहते हैं सब विघ्न बाधाएं दूर हो जाएं, तो ये समय जो 1 मई 2024 के बाद देवगुरु बृहस्पति सप्तम दृष्टि आपके दाम्पत्य भवन पे होगी और दाम्पत्य भवन में मधुरता आएगी, कला कलेश समाप्त तो होगा, विवाह का योग वृषभ राशि वालों का बनेगा। और पार्टनरशिप के जितने भी काम हैं जो आपके सहयोगी हैं, क्यों वृषभ राशि बिना सहयोगी के तो चलते हैं नहीं, बिना सहयोगी का इनका पांव ही नहीं बढ़ता, इसलिए वृषभ राशि वालों का सहयोगी वर्ग जो है, जो आपकी मदद करता है, वो आपका साथ देगा, आपका मित्र आपका साथ देगा। लेकिन आपने षड्यंत्रों से बचना है, आंखें खोले खोल के रखें, क्योंकि कौन मेरे प्रति षड्यंत्र करा, क्योंकि ज्ञान चक्षु तो आपके खुलेंगे ही 2024 में। और भाग्य की भवन पर नवम दृश्य देव गुरु बृहस्पति की पड़ेगी। जितनी साधनाएं आपने 1 जनवरी से करी हैं, यानी 2024 में शुरू से करी हैं, या पहले भी जो आप साधनाएं करते हैं, जो उपाय करते हैं, लगातार आप अपने उपाय करते रहते हैं, तो वो साधनाओं का फल आपको देंगे देवगुरु बृहस्पति भाग्य के भवन पर। आप जहां भी थोड़ा से काम करने की सोचेंगे तो काम कहीं ना कहीं बनने लग जाएंगे, आपके तनाव जीवन के मिटने लग जाएंगे, कैरियर के लिए बहुत बढ़िया हो जाएगा, नौकरियों में उन्नति के अवसर में मिलेंगे, सीनियर भी आपका सम्मान करेंगे, जूनियर भी आपका सम्मान करें, मित्र भी आपका सम्मान करें, राजनीतिक क्षेत्र में भी आपको लाभ मिलेगा, सरकारी क्षेत्रों से जुड़े हुए रोजगारों में भी आपको लाभ मिलेगा और आपके हर एक काम बनने लग जाएंगे। जीवन में नौकरियां नहीं है वृषभ राशि वालों के लिए 2024 में नौकरियां तो मिलेंगी ही मिलेंगी, ऐसा योग बना हुआ है आपके लिए। नौकरियों के लिए भी बहुत बढ़िया, लाभ के लिए राहु ग्रह बैठे हुए, अकेले राहु ग्रह एकादश भाव में बैठे हुए हैं। वृषभ राशि वालों के सामने से भी पैसा आएगा और टेबल के नीचे से भी पैसा आएगा, क्योंकि राहु इसका मतलब है गुप्त पैसा भी आपके पास बहुत आएगा। आर्थिक स्थिति बहुत स्ट्रांग होगी, लेकिन धर्म के भवन में जब आपके भाग्य भवन पर देवगुरु के दृष्टि पड़ी हुई है और मोक्ष के भवन में भी बैठे हुए हैं, तो आपने धर्म के काम करने ही हैं। और दसम भाव में शनि ग्रह बैठे हुए हैं, इसलिए आप कर्म को सुधारते रहें, अच्छा काम करते रहें, दीनहीनों की मदद करें। शनिवार के दिन और मंगलवार के दिन हनुमान जी के दर्शन करें, दीनहीनों की मदद करें। और बुधवार के दिन आप पक्षियों को दाना दें, गायों की सेवा करें, गंगा गंगा स्नान करें, तीर्थों में जाके स्नान करें, संतों को ब्राह्मणों को दान दक्षिणा दें, और घर में हवन पाठ पूजा कराते रहें। जब भी शुभ, जैसे माघ का महीना चल रहा है, माघ के महीने में शंकर भगवान के अभिषेक अपने घर में कराएं। और पूरे साल भर आप एक उपाय ऐसा कर लीजिए, भगवान शंकर के 108 नाम जो हैं उनका पाठ नित्य करिए।
ये उपाय आपके लिए ऐसा बता रहा हूँ, अगर आप नित्य इस उपाय को करेंगे तो आपके जीवन में जो भी संकट है, जो भी परेशानियाँ, मानसिक तनाव है, जो भी आप कहीं से भी आप घिरे पड़े हैं मुसीबतों से, वो मुसीबतें आपकी दूर हो जाएंगी। प्रिय दर्शकों, अगर आप अपने जन्म पत्र के आधार पर जानना चाहते हैं 2024 आपका कैसा रहेगा, तो नीचे अपॉइंटमेंट नंबर चल, इन नंबरों पर संपर्क करके आप अपने जन्म पत्र के आधार पर जान सकते हैं कि आपकी 2024 कैसा रहने वाला है, क्योंकि जन्म पत्रिका से ही पता चल जाता है पूरा कि कैसा रहेगा आपके लिए, क्योंकि लग्नेश कहाँ है, पंचमेश कहाँ है, ज्ञानेश कहाँ है, दशमेश कहाँ है, लाभेश कहाँ है आपके बैठे हुए, ये सब देखना पड़ता है। कौन सी दशाएं आपके ऊपर चल रही हैं, अंतर्दशा, प्रत्यंतरदशा, सूक्ष्म अंतर्दशा, प्राण दशा, ये सब देखने पड़ते। वर्ष, वर्ष कुंडली के अनुसार मुंथा भी देखना पड़ता है, योगिनी दशाएं भी देखनी पड़ती है। दे, देख करके ही पता चलता है व्यक्ति के जीवन में कितना बड़ा परिवर्तन हो। वैसे भी वृषभ राशि वालों के 2024 बहुत अच्छा रहने वाला है। प्रिय दर्शकों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता जरूर लिखें। अभी के लिए मुझे अनुमति दीजिए। नमस्कार, जय माता दी।